इस लिए अब मैं एक फैन को मंगाने से पहले मैंने एक और फैन मंगा था और वो था दूसरी कंपनी का और प्रॉम्टन का था वो थोड़ा सा आवास करता था तो मैंने फिर इसको बदल दिया और इसको लोग जादा ट्रस्ट करते हैं बॉक्स के अंदा कुछ आपको इस तरह से देखने को मिलता है ब्लेड अलग है और मोटर का पार्ट अलग है यह मैंने इसका वाइट वाला कलर मंगाया है अब इसको खोलते हैं तो पुराना पंखा वापस करने के पर लिए आपको 700 रुपाय का ओफ मिलता मेरा जो पुराना पंखा जाए तो एकदम बेकार हो चुका था जो कबाड़ी वाला सौट पर मिलता उसको अच्छा दाम पर ले लिए और मेरा भी पैसे बच गया तो उससे मेरा 700 रुपाय का ब और यह तो फिटमेंट यह सेफ्टी वायर है इसको देखते कास लगाना है और अब बारी आती है विंग की तो मैं आपको बता रहा था कि मैंने उसको कैसे ख़ईदा था तो जो बाकी जो आग गूगल पे आपको गूगल पे से काफी आफ मिल जाता है गूगल पे से मुझे अच्छे दाम पर मिल गया यह पंका और समयली जी कि किस्मत वाली बात है कि यह वाला मिल गया फ्लिपकाट वाले आप से 200 रुपए एक्स्टा ले ले लते हैं अगर आप इंस्टाल करने वाला हूँ क्योंकि यह बहुत ही आसान प्रसेस होता है अगर आपको थोड़ा सा ड तो उस आवाज की चलते में फिर उसको वापस करवा दिया था तो अब इसमें मैं विंग आपको लगा रिखाता हूं कुछ ऐसा दिख रहा है यह पंखा और इसमें एक अच्छी बात है कि यह थोड़ी सी रवर्ड की वो गैप दिया हुआ जाए ताकि इसकुरू एक्डम और यह है इसका कुछ है फ्रेंट से लुक और इसमें ब्लू कलर की अलीडी है जो आगे मैं इसका बता हूँगा कि क्यासे काम करती है तो काईज मैंने दोनों पंखे लगा दिये हैं और इसको जो रओब इसके साथ अथ आती है उसमें लगाना काफी डिफिकल्ट है मैं उसमें रिक्मेंड नहीं करूँगा बल्कि इसमें लगाना काफी असान है जिसे लंबी रोड होती है ज्याद़ काम करना चान होजाता है बहुत जादा दिफिकार्ट हो गया मेरे लिए तो उसमें मैं नहीं लगा पाया तो मैंने लगा तो मैंने लगा दिया और कुछ प्रॉब्लम जो है जो मुझे सामने आई है बताता है आपको वो यह है कि यह से से आप पंखा देख रहे हैं तो यह है रिमोट इसका और तो आप जानते हो एक कैसे कैसे टाइमर काम करता है लेकिन इसमें प्रॉब्लम आ रही है जैसे माली जै मैंने वन पे चलाया तो वन पे अपने देखा और अब तू पे थोड़ा सा स्पीड पकड़ेगा अब जैसे मैं तीन पे चलाऊंगा यह तीन उसमें तो दिखा रहा ह तो अब मैं अपना तो करूँगा है साथ में दूसरा भी करूँगा जो दूसरा बंदा लेटा है तो उसको भी प्रॉब्लम होगी और यह बहुत बड़ा कंसर्न है इतनी बड़ी कंपनी मुझे यकीन हो रहा कि उसमें यह पॉइंट नहीं सोचा जबकि क्रॉम्टन में इन्फरारेट वाला नहीं है तो उसमें आराम से इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम और यह प्रॉब्लम काफी सीरेस है और जैसे यह आपने दखा कि मैंने तीन पर किया तो यह भी थी पर चल यह बहुत दीन पर चलना है इसकी थीन ज्यादा यह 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 4 पर चलना है इसमें मैं अगर 4 पर करूडबा तो 4 इसमें भी और 4 इसमें भी है कि दोनों को सीच्ट किया और देंज सकते हैं व्हाला 4 पर चल गवाला यह भी 4 पर झाल अब वो बूस्ट मोड़ है अब मैं बूस्ट में करूँगा देखे का कोई फरक ने पड़ेगा तो अब इतने पर ही एक कमरे में पंखे लगते हैं तो इसमें कमपणी को कुछ सोचना चाहिए था और कुछ अच्छी तेकनोलोजी देनी चाहिए थी अब मैंने एक उनके सलाकार को बुलवाया है और अब देखेंगे कि वो क्या बोलते हैं और क्या निश्काश निकलता है इ आपको गिन लेते हैं थे 1,2,3,4,5,6 अब इसमें इस तरह से दिया हुआ है और इतना ये स्मूध है और इतना एक तरीके से पता ही निचलता कि आप कौन सा बटन दबा रहे हैं तो ये भी एक मुझे बड़ा कौन लगा कि पता ही निचलता कि आप कौन सा बटन दबा रहे आपको याद रखना पड़े का कौन सा बटन कहां पर है और सबसे बड़ी दिक्कत है वो तो यही है कि दोनों पंखे एक ही रिमोट से काम करने है अब ये लोग करवा पाए साही कर पाए तो ठीक है वरना फिर एक तो वापत जाये गई बाकी जो इसकी स्पीड है जो परफ वरकर्स को बुलाया था तो हुआ ये कि इन में जो आपको एक नंबर मिले का जहां अगर लिखा हो तो वो एट सम्थिंग करके है और बहुत ही बेखार इनकी सर्विस है कसम से बता रहा हूँ मैं मैंने कॉल किया आज सुबा कॉल किया सत्रा मिनट की मुझे वेटिंग मिली अगर बंद रहा है तो ये लोग दूसरे से कॉल करके पता कर सके कि क्या बात है क्या नहीं है लेकिन पता नहीं इन लोग के दिमाग में क्या था इन लोग ने कि मुझे कॉल एक नमबर पर किया और कॉल नहीं उठी मैं एक्जाम देने क्या था तो मेरा फोन सुच आफ था तो मैंने इनको अर्टरनेटर नमबर इसलिए दे रखा था ता कि भाई तुम कॉल करो वो कॉल भी नहीं किये दुवारा दूसरे मोबाईल पर औ अब पता नहीं लोग कैसे कहते कि Atomberg की सर्विस अच्छी है कहां से अच्छी है किस अंगल से अच्छी है भाई अभी फोन करूंगा तो कह रहा है आपको वेटिंग लिस में 28 नमबर इतना बड़ा नमबर बंदे फोन ही नहीं उठा रहे एक नमबर दिया हुआ है इनका त करती अब इसको मुझे वापस करना पड़ेगा पता नहीं क्या हो रहा है बिल्कूल समझ में नहीं आ रहा जरा सी सेंस नहीं होती इतनी बड़ी कंपनी है तुम्हें तो पता होना चाहिए कि एक कमरे में दो पंखे रख सकते हैं इसमें दोनों का रिमोट अलग अलग करना कुछ तो ऐसा होता अगर ब्रांट जो टीवी बनाते हैं उनमें भी ऐसे होता है कि IR रिमोट जो होते हैं इंट्राइड रिमोट उनमें भी यह होता है कि एक टीवी के रिमोट से दूसरी टीवी नहीं कनेक्ट होती नहीं चलती पथा नहीं इतना बड़ा ब्रांड है इतना service experience तो मैंने किसी में नहीं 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 देखा, मैं अब मुझे लग रहा है कि मैं chromtain ही रिलेता सही रहता, जाद जाद मुझे थोड़ी सी आवाज जहल नहीं पड़ती, इतना जलील को नहीं होना पड़ता इनके चेकर में, मैं आटमबक किसी को अब रेकमेंड नहीं करता, कता ही नहीं, मैं थोड़ा सा आवास नहीं लूँगा, और क्रॉम्टैन अब दोबारा खरीद लूँगा, मैं इस पर अब नहीं जा पाऊंगा